नमस्कार विद्यार्थियों, मैं Shubham Kumar S P P A online के माध्यम से एक बार फिर से आपके बीच उपस्थित हो चुका हूँ भूगोल की कक्षा को लेकर के। आज हम लोग इस कक्षा में जो बात करेंगे वो बात करेंगे संसाधन में शक्ति अर्थात ऊर्जा संसाधन के सभी वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को। इस अध्याय के तहत हमने आपके किताब से वस्तुनिष्ठ प्रश्न को लिया है और आपके किताब के बीच से जो भी बन सकने वाले वस्तुनिष्ठ प्रश्न था उसको भी हमने इसमें शामिल करने का कोशिश किया है। मुझे आशा है कि इससे बाहर बोर्ड परीक्षा में वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन नहीं आएंगे, इसीलिए ये वीडियो आपको अंत तक देखना चाहिए ताकि परीक्षा में एक भी प्रश्न आपसे नहीं छूटे। चलिए कक्षा की शुरुआत करते हैं। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। अब शुरू करते हैं आज के पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, कौन सा ऊर्जा स्रोत अनवीकरणीय है? ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन है जल, बी है सौर, सी है कोयला और डी है पवन। अनवीकरणीय हम लोग पहले ही अध्याय में चर्चा कर चुके हैं, नवीकरणीय और अनवीकरणीय। थोड़ा सा बता देते हैं कि नवीकरणीय होता है जिस संसाधन को हम पुनः बार बार यूज कर सकते हैं और अनवीकरणीय होता है जिसको हम बार बार यूज नहीं कर सकते हैं, मतलब एक बार यूज करने पर वो ख़त्म हो जाता है। तो अब आपके मन में आंसर आ गया होगा और इसका आंसर होगा सी, यानी कि कोयला। कोयला को आप एक बार यूज कर लेंगे तो दोबारा नहीं यूज कर पाएंगे। जल तो यूज कर सकते हैं बार बार, सोलर सौर का यूज कर सकते हैं, पवन का कर सकते हैं, इसीलिए इसका आंसर सी होगा। दूसरा प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न है, प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है। तो देखिए यहाँ पे शक्ति ऊर्जा में जो है दो भागों में उपयोगिता के आधार पर बांटा गया। तो उपयोगिता के आधार पर दो भागों में बांटा गया ऊर्जा को, एक प्राथमिक ऊर्जा और दूसरा गौण ऊर्जा। तो प्राथमिक ऊर्जा हो, वो होता है जो डायरेक्ट एनर्जी देता है और गौण ऊर्जा होता है जो प्राथमिक ऊर्जा के सहयोग से एनर्जी डेवलप करता है। तो आइए देखते हैं ऑप्शन। ऑप्शन है ए कोयला, बी विद्युत, सी है पेट्रोलियम और डी है प्राकृतिक गैस। तो कोयला जो है, कोयला से डायरेक्ट एनर्जी ऊर्जा जो है डेवलप होता है, पेट्रोलियम से भी होता है और प्राकृतिक गैस, प्राकृतिक गैस का मतलब एलपीजी वगैरह या सीएनजी वगैरह जो हम लोग यूज करते हैं। यहाँ पे विद्युत देख लीजिए, विद्युत जो है यानी कि इलेक्ट्रिसिटी, ये या तो कोयला से बनता है या कभी कभी जल से बनता है। तो ये जो है कहीं ना कहीं प्राथमिक ऊर्जा पर डिपेंडेड है, है ना। तो इसीलिए इसका आंसर क्या होगा, बी हो जाएगा। विद्युत ऊर्जा प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है। तीसरा प्रश्न देखते हैं। तीसरा प्रश्न है, ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत है।
तो यहाँ पे समय के आधार पर ऊर्जा को दो भागों में बांटा गया, एक पारंपरिक और एक गैर पारंपरिक। पारंपरिक का मतलब हुआ जो परंपरागत रूप से पहले से हम लोग ऊर्जा के लिए यूज करते आ रहे हैं, जो संसाधन, वो हुआ पारं-, पारंपरिक। और जो हम लोग नया नया डेवलप किए हैं अभी अभी, उसको हम लोग कहेंगे गैर पारंपरिक। तो अब ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन है कोयला, बी में है विद्युत, सी में है पेट्रोलियम और डी में है सौर ऊर्जा। अब आप सोचिए कि क्या गैर पारंपरिक है, ये सब समझने वाली बात है, रटने वाले तो बिल्कुल भी बात नहीं है। देख लीजिए, कोयला हम पहले से यूज करते आ रहे हैं, विद्युत भी यूज करते आ रहे हैं, पेट्रोलियम भी यूज करते आ रहे हैं। तो ये जो सोलर एनर्जी है ना, ये नया नया डेवलप किया गया है, ये अभी आया है, इसीलिए ये गैर पारंपरिक ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत है, है ना। बाकी सब पारंपरिक स्रोत है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चौथा क्वेश्चन, निम्न में से कौन सतत शक्ति के स्रोत हैं? तो यहाँ पे सतत शक्ति यानी कि उपयोग के स्तर के आधार पर शक्ति को दो भागों में बांटा गया, मतलब कई आधार पर बांटा जाता है, तो उपयोग के स्तर के आधार पर भी दो भागों में बांटा गया। एक कहा गया कि एक सतत शक्ति होगा और एक समापनीय शक्ति होगा। सतत शक्ति मतलब ऐसा शक्ति का ऐसा साधन जिसका हम कंटिन्यू यूज कर सकते हैं, मतलब लगातार कभी ख़त्म नहीं होगा। और दूसरा समापनीय तो नाम से स्पष्ट है, जिसको हम जो समाप्त हो सकता है, एक समय कभी न कभी समाप्त होगा। तो अब आपके मन में आंसर भी आ गया होगा मेरे हिसाब से। फिलहाल ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन है प्राकृतिक गैस, बी है सौर किरणें, सी है पेट्रोलियम और डी है कोयला। तो सतत शक्ति के स्रोत हैं पूछ रहा है, कौन सा है सतत शक्ति के स्रोत? तो ये जो बी ऑप्शन हमको दिख रहा है सौर किरणें, ये सतत शक्ति के स्रोत हैं, क्योंकि सौर किरणें कभी खत्म होने वाली नहीं है, इसको हम कंटिन्यूअस यूज कर सकते हैं। जबकि प्राकृतिक गैस, पेट्रोलियम, कोयला ये सब सीमित है, ये खत्म हो जाएंगी, इसीलिए ये सब गौण समापनीय शक्ति के स्रोत हैं। अगला क्वेश्चन उसी पर है, पांचवा है, निम्न में समापनीय शक्ति के स्रोत कौन है? तो ये समझ ही गए हैं समापनीय शक्ति क्या होता है। देख लेते हैं ऑप्शन, विखंडनीय तत्व, भूमिगत उष्मा, पवन, प्रवाहित जल। इसमें थोड़ा सा आप लोग कंफ्यूज होंगे कि ये इसमें क्या आंसर होगा। तो भूमिगत उष्मा जो है, जो जैसे भूकंप आता है उसके साथ मैग्मा के साथ जो निकलता है वो भी खत्म होने वाला नहीं है, भूमि के नीचे बहुत उष्मा है। पवन भी खत्म नहीं होगा, प्रवाहित जल भी खत्म नहीं होगा। यहाँ जो ए ऑप्शन है विखंडनीय तत्व, सर ये समझ में नहीं आ रहा है। देखिए ये जो होता है ना परमाणु ऊर्जा जिसका, जिसको आप लोग सुने होंगे, और एटॉमिक एनर्जी, इससे बिजली उत्पन्न होता है, तो उसमें कुछ तत्व यूज होते हैं। केमिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा, जैसे यूरेनियम, प्लूटोनियम वगैरह। तो ये जो है इसी को विखंडनीय तत्व कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे नाभिकीय विखंडन होता है। थोड़ा सा केमिस्ट्री में घुसेंगे तो नाभिकीय विखंडन होता है, इसीलिए ऐसे तत्व जो हैं वो भी सीमित मात्रा में है, इसका भंडारण सीमित मात्रा में है, इसीलिए ये समाप्त हो सकते हैं। तो यहाँ पे समापनीय शक्ति के स्रोत में विखंडनीय तत्व ही आंसर हो जाएगा। कहीं कोई याद करने वाला झंझट नहीं, एक बार आराम से समझिए और बस परीक्षा में कलम तोड़ दीजिए। छठा प्रश्न देखते हैं, निम्न में गौण ऊर्जा के उदाहरण हैं। अब अभी अभी ऊपर में हम गौण ऊर्जा की चर्चा किए हैं, है ना, तो देख लेते हैं। गौण ऊर्जा का मतलब जो एक होता है प्रा-, प्राथमिक ऊर्जा, दूसरा गौण ऊर्जा, है ना, उपयोगिता के आधार पर। तो प्राथमिक ऊर्जा क्या हुआ, जिससे डायरेक्ट एनर्जी होता है, गौण ऊर्जा जिससे प्राथमिक ऊर्जा के सहयोग से एनर्जी डेवलप किया जाता है। तो अब आंसर ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए है विद्युत, बी है कोयला, सी है पेट्रोलियम और डी है इनमें से कोई नहीं। तो कोयला और पेट्रोलियम से तो डायरेक्ट एनर्जी जनरेट होता है, लेकिन ये विद्युत जो है ये क्या है, कहीं कहीं कोयला से बनाया जाता है, कहीं कहीं पानी से बनाया जाता है और कहीं कहीं तापीय विद्युत होता है और कहीं कहीं जो है नाभिकीय विद्युत होता है। ये आप किताब में पढ़ेंगे तो अच्छा से समझ पाएंगे। सातवां प्रश्न देखते हैं। सातवां है गोंडवाना समूह के कोयले का निर्माण हुआ था। हमारे देश में दो तरह, दो समूह है कोयले का, एक गोंडवाना है, एक टर्शियरी समूह है, है ना। तो गोंडवाना वाला जो क्षेत्र है वो उत्तरी नद, जो नदी मैदानी वाला भाग है, वो चार नदी घाटी, दामोदर घाटी, सोन घाटी, महानदी घाटी और वर्धा गोदावरी घाटी में पाया जाता है। और टर्सरी समूह वाला जो क्षेत्र है ये पूर्वोत्तर जो भारत है, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय वगैरह, इधर पाया जाता है। तो गोंडवाना समूह का जो कोयले का जो निर्माण हुआ था ये बहुत पहले हो गया था, 20 करोड़ वर्ष पूर्व। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, 20 करोड़ वर्ष पूर्व। देखिए ऑप्शन में कंफ्यूजन होगा, लाख है, हजार है, इनमें से कोई नहीं है। आपको देखिए बहुत, चूंकि आप ध्यान में रख लीजिए कि बहुत पहले हुआ था तो करोड़ों वर्ष पूर्व, तो यहाँ पे 20 करोड़ वर्ष पूर्व इसका निर्माण हुआ था। और टर्शियरी जो है वो नया है, इसीलिए गोंडवाना समूह के जो कोयले होते हैं ना वो बहुत अच्छे किस्म का कोयला होता है। आगे हम कोयला के बारे में और क्वेश्चन करने वाले हैं, तो चलिए फिलहाल अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला यानी आठवां क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक कोयला उत्पादन किस समूह क्षेत्र से होती है? ऑप्शन देख लेते हैं, गोंडवाना समूह, बी टर्शियरी समूह, डी सी में दोनों और डी में इनमें से कोई नहीं। मैंने अभी अभी आपको बताया कि दो कोयला क्षेत्र हैं, गोंडवाना समूह और टर्शियरी समूह। तो हम मैंने बताया कि गोंडवाना समूह के कोयले का जो किस्म है वो अच्छा है, अच्छे क्वालिटी का कोयला होता है। टर्शियरी समूह चूँकि नया क्षेत्र है तो इसमें उतना अच्छा अच्छे किस्म का कोयले नहीं होते हैं, तो स्वाभाविक है कि सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ से होगा, जो पुराना है, गोंडवाना समूह से होगा, इसीलिए इसका आंसर ए हो जाएगा। नौवां प्रश्न है, किस कोयले को कोकिंग कोयला भी कहा जाता है? तो देखिए कोयला के चार तरह के कोयले होते हैं, ये ऑप्शन में आपको लिखा हुआ है। ऑप्शन ए है anthracite, B bituminous, C lignite और पीट, ये चारों कोयले के प्रकार हैं, है ना। तो इसमें जो सबसे अच्छे किस्म का कोयला होता है जिसमें कार्बन की मात्रा सबसे अधिक होती है, मतलब धुआं कम होता है उसमें, उसको कोकिंग कोयला कहा जाता है। तो भाई ये ऐसा कौन सा कोयला है? तो ऐसा कोयला, इस कोयले को कहते हैं एंथ्रासाइट कोयला। एंथ्रासाइट कोयले में कार्बन की मात्रा 90% से ऊपर होती है, इसीलिए इसमें इसको जलाने पर ऊर्जा ज़्यादा मिलती है और धुआं कम होती है, इसीलिए इसको कोकिंग कोयला के नाम से भी जाना जाता है। ये सबसे उच्च किस्म का कोयला है। बाद बाकी बिटुमिनस, लिग्नाइट और पीट भी कोयले का प्रकार ही है। अगला क्वेश्चन इसी पर है। अगला क्वेश्चन है, लिग्नाइट में कार्बन की मात्रा होती है। अब देख लीजिए, लिग्नाइट में कार्बन की मात्रा पूछ रहा है तो हमको पता है एंथ्रासाइट में कार्बन की मात्रा सबसे अधिक होती है, यानी नब्बे परसेंट के आसपास। तो लिग्नाइट में जो कार्बन की मात्रा होती है, यहाँ पे याद रखने का थोड़ा सा ज़रूरत है, तीस से सत्तर प्रतिशत के आसपास होता है लिग्नाइट में कोयला। अब आपके मन में सवाल आया कि अन्य जो कोयला है इनमें कितने कितने होते हैं, तो ऑप्शन देख लीजिए। ऑप्शन में है एंथ्रासाइट में नब्बे परसेंट, ऑप्शन बी जो है सत्तर से नब्बे परसेंट, ये बिटुमिनस का परसेंटेज है। बिटुमिनस कोयला में सत्तर से नब्बे प्रतिशत कार्बन की मात्रा होती है। लिग्नाइट में तीस से सत्तर होती है और पीट में तीस प्रतिशत से कम होती है, यानी सबसे खराब किस्म का जो कोयला होता है वो पीट होता है। बढ़ते हैं ग्यारहवां प्रश्न की तरफ। लिग्नाइट कोयले का भंडार मुख्य रूप से किस राज्य में है? चूंकि हम लोग भूगोल पढ़ रहे हैं तो भंडारण पढ़ना ही पड़ेगा। ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन है तमिलनाडु, बी में असम, सी में झारखंड और डी में उड़ीसा। तो लिग्नाइट कोयले का भंडार साउथ में ज़्यादा है और साउथ में जो तमिलनाडु है इसमें 90 प्रतिशत जो है लिग्नाइट कोयले का भंडार तमिलनाडु में ही है। इसीलिए इसका, हालांकि अन्य राज्यों में कुछ कुछ है लेकिन तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा है, इसीलिए हम इसका आंसर तमिलनाडु करेंगे। असम, झारखंड, उड़ीसा में तो बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बारहवें प्रश्न की तरफ। बारहवां प्रश्न है, कोयले का सर्वोत्तम कोयले का प्रकार कौन सा है? तो मैंने अभी अभी बताया है कि जिसमें कार्बन की मात्रा सबसे अधिक होगी वो सर्वोत्तम कोयले का प्रकार होगा और आपके मन में जवाब आ ही गया होगा। फिलहाल हम ऑप्शन देखते हैं, एंथ्रासाइट, पीट, लिग्नाइट, बिटुमिनस, और आपके मन में जवाब जो है एंथ्रासाइट सही आया है। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन है तेरहवां, भारत में कोयले का सर्वप्रमुख उत्पादन उत्पादक राज्य है। तो ऑप्शन देख लेते हैं, पश्चिम बंगाल, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़। कोयले का सबसे प्रमुख यानी कि उत्पादक राज्य जो है वो है झारखंड। देखिए यहाँ पे दो बातें हैं, उत्पादन में भी झारखंड सबसे ज़्यादा है और भंडारण में भी उसके पास स्टॉक भी कोयला का सबसे ज़्यादा है झारखंड राज्य के पास, और उत्पादन करेंट में जो उत्पादन हो रहा है उसमें भी कोयला सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ हो रहा है, झारखंड में। तो कोयला का नाम सुनते ही झारखंड का नाम याद रख लीजिए। कोई गए होंगे इधर घूमने तो धनबाद के आसपास देखेंगे आप, बहुत ज़्यादा कोयला का जो है, आप ट्रेन से जाएंगे तो दिख जाएगा वो। ठीक है, फिलहाल आगे बढ़ते हैं। चौदहवां प्रश्न है, मुंबई हाई क्यों प्रसिद्ध है? पहला है ऑप्शन कोयले के निर्यात हेतु, दूसरा है तेल शोधक कारखाना हेतु, तीसरा है खनिज तेल हेतु और चौथा है परमाणु शक्ति हेतु। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा खनिज तेल हेतु, यानी कि सी। देख लीजिए यहाँ पर तेल शोधक कारखाना और खनिज तेल हेतु। मुंबई है क्या है, समुद्र में एक समुद्र सागर नामक परियोजना है जो जहाज है, वहाँ से समुद्र से क्या होता है, कच्चा तेल जिसको पेट्रोलियम हम लोग बोलते हैं, पेट्रोलियम निकाला जाता है। और चूंकि तेल शुद्ध रूप में नहीं होता है, इसको शुद्ध करना पड़ता, कर, पड़, पड़ता है, तो तेल शोधक कारखाना होता है जहाँ पे इसको शुद्ध किया जाता है। तो मुंबई है जो है यहाँ पे तेल को शुद्ध नहीं किया जाता है, यहाँ पे कच्चा तेल निकाला जाता है, बाद में उसको पाइप के द्वारा स्थल पर भेज करके उसको शुद्ध किया जाता है। तो यहाँ पे तेल शोधक कारखाना के लिए उतना प्रसिद्ध नहीं है जितना कि खनिज के तेल हेतु, खनिज तेल के हेतु, इसीलिए इसका आंसर सी हो जाएगा, इसमें कंफ्यूज नहीं करना है। अगला प्रश्न है पंद्रहवां, भारत का प्रथम तेल शोधक कारखाना कहाँ स्थित है? मतलब सबसे पहले तेल शोधक कारखाना कहाँ हुआ? ऑप्शन देखते हैं, मथुरा, बी बरौनी, सी डिगबोई और डी गुवाहाटी। ऑप्शन है सी सही जवाब। डिगबोई ये कहाँ है, किस राज्य में? असम में है। 1901 में इसकी स्थापना हुई थी। अगले प्रश्न पर नजर डालते हैं। अगला प्रश्न है, वर्तमान में भारत में कितने तेल शोधागार हैं, शोधनागार हैं? ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए है 18, बी है 20, सी है 25, डी है 10। इसका जो सही जवाब होगा ये होगा सी। आपके किताब में 18 लिखा हुआ है जो 2009 के आसपास का था, वर्तमान में 25 है, ये करंट डाटा है। तो देख लीजिए आपके 25 अगर ऑप्शन में नहीं होगा बोर्ड परीक्षा में, क्योंकि कई बार बोर्ड परीक्षा किताब के अनुसार से पूछता है, तो अगर 25 ऑप्शन में नहीं होगा तो आप 18 मार सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर 25 हो तो आप करंट मारिए, ये सही रहेगा। ठीक है, अगला और सत्रहवां प्रश्न देखते हैं, बिहार में एकमात्र तेल शोधक कारखाना कहाँ है? ऑप्शन ए है पटना, बी बरौनी, सी मुजफ्फरपुर और डी गया। जो लोग इधर गए होंगे उनको पता है कि बरौनी में तेल शोधक कारखाना है। अठारहवां प्रश्न, किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार है? ऑप्शन है A Assam, B Rajasthan, C Bihar और डी तमिलनाडु। इसका सही जवाब क्या है? असम। असम में जो है खनिज तेल का बहुत ज़्यादा भंडार है और आप देखे भी थे कि पहला जो कारखाना था वो कहाँ खुला था? असम में ही, डिगबोई में, क्योंकि वहीं पे सबसे पहले तेल खोजा गया था, है ना। तो इसीलिए असम में विशाल भंडार है तेल का। उन्नीसवां प्रश्न देखते हैं, भारत में प्राकृतिक गैस प्राधिकरण की स्थापना कब हुई? 1901 में, उन्नीस सौ चौवन में, उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में और 2000 ईस्वी में। सही जवाब है उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में। यानी प्राकृतिक गैस का जो आदान प्रदान होता है, परिवहन होता है, इसको कंट्रोल करने के लिए प्राकृतिक गैस प्राधिकरण की स्थापना की गई, ये उन्नीस सौ चौरासी में की गई। अब आप कहेंगे कि ये प्राकृतिक गैस क्या है? तो ये जो हम लोग पेट्रोल एलपीजी यूज करते हैं घरों में और गाड़ियों में सीएनजी वगैरह यूज करते हैं, यही सब प्राकृतिक गैस के उदाहरण हैं। ऑप्शन अगला प्रश्न देखते हैं, प्राकृतिक गैस किस खनिज के साथ पाया जाता है? अब आपके मन में सवाल उठेगा कि प्राकृतिक गैस कहाँ से आता है, तो देख लेते हैं। ऑप्शन ए है यूरेनियम, बी है पेट्रोलियम, सी है चूना पत्थर और डी है कोयला। तो प्राकृतिक गैस जो है वो पेट्रोलियम के साथ ही होता है, जहाँ पेट्रोलियम निकाला जाता है उसी में प्राकृतिक गैस भी होता है, उसी में अलग अलग छांटा जाता है। पेट्रोलियम से में जो है देखिए पेट्रोल अलग किया जाता है, डीजल अलग किया जाता है, केरोसिन तेल अलग किया जाता है, मोबिल ऑयल अलग किया जाता है। उसी तरह से एलपीजी भी उसी से अलग किया जाता है, पेट्रोलियम से ही। तो इसका सही जवाब क्या होगा? बी, पेट्रोलियम।
इक्कीसवां प्रश्न देखते हैं, भाखड़ा नंगल परियोजना किस नदी पर है? देखिए, पन बिजली उत्पन्न करने के लिए बहुत सारी परियोजना बनी गई है। पिछले अध्याय में हम लोग जल संसाधन में पढ़ भी चुके हैं, बहुदेशीय परियोजना। तो बहुत ज़्यादा नदी पर बांध बनाया गया। तो देखिए भा, भाखड़ा नंगल परियोजना किस नदी पर उपस्थित है? तो नर्मदा, झेलम, सतलज, ब्यास। ऑप्शन सी सही जवाब है, सतलज नदी पर है। बाईसवां प्रश्न है, दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना कौन सी है? तो ऑप्शन देख लेते हैं, दक्षिण भारत मतलब उत्तर भारत और दक्षिण भारत, दक्षिण भारत मतलब इधर तमिलनाडु वगैरह की तरफ है ना। तो तुंगभद्रा, शरावती, चंबल, हीराकुंड है ना। तो इसका सही जवाब क्या है? तुंगभद्रा। ये कृष्णा नदी पर है और कर्नाटक, कृष्णा नदी पर कर्नाटक में है ये तुंगभद्रा परियोजना, दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना, इसको ध्यान रखना है। तेईसवां प्रश्न है, भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना कहाँ हुई थी? ऑप्शन ए है दार्जिलिंग, बी है कर्नाटक, सी है उत्तर प्रदेश और डी है इनमें से कोई नहीं। तो ये याद रखना है, दार्जिलिंग में हुई थी। चौबीसवां प्रश्न है, ताप विद्युत केंद्र का उदाहरण है गया, बरौनी, समस्तीपुर, कटिहार। तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा? बी, बरौनी में ताप विद्युत केंद्र है, तापीय विद्युत केंद्र है ना। विद्युत उत्पादन करने के कई सारे तरीके हैं, मैंने आपको ऊपर भी बताया है कि कोयले से भी होता है, तापीय विद्युत से होता है, जल विद्युत होता है, नाभिकीय विद्युत होता है यानी परमाणु ऊर्जा होता है, तमाम तरह के। तो इसको डिटेल में पढ़ना है तो एक बार किताब का अध्ययन जरूर करिए। पच्चीसवां प्रश्न देखते हैं, भारत में किस स्थान पर पहला परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित किया गया था? ऑप्शन ए है कलपक्कम, बी है नरोरा, सी है राणा प्रताप सागर और डी है तारापुर। तो सबसे पहले कहाँ किया गया था? तारापुर में। ठीक है, तो तारापुर में परमाणु ऊर्जा केंद्र की स्थापना की गई थी और ये 1955 ईस्वी में किया गया था, है ना। आज़ादी के 10 साल के बाद ही, 10 क्या तेरह साल, सात आठ साल के बाद कर दिया गया था तारापुर में। तारापुर कहाँ है? महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र मुंबई शहर से थोड़ा ही दूर है परमाणु ऊर्जा केंद्र तारापुर। ठीक है, हमारे देश में अभी सात परमाणु ऊर्जा केंद्र है, इसको आगे क्वेश्चन में हम लोग देखेंगे। अगले प्रश्न देखते हैं, यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक स्थल कौन सा है? देखिए, यूरेनियम से ही परमाणु ऊर्जा बनता है, यूरेनियम से ही नाभिकीय विखंडन करा करके एटॉमिक एनर्जी जनरेट किया जाता है। तो इसका जो प्रमुख उत्पादक स्थल है, और यूरेनियम भी एक तरह का खनिज है, तो इसका जो उत्पादन स्थल है ये कहाँ है? ऑप्शन देख लेते हैं, डिगबोई, झरिया, घाटशिला, जादूगोड़ा। इसका सही जवाब क्या होगा? जादूगोड़ा। जादूगोड़ा कहाँ है? झारखंड में। ठीक है, जादूगोड़ा झारखंड में है और यहाँ सबसे अधिक यूरेनियम का उत्पादक स्थल है हमारे देश में। ठीक है, बाद बाकी विदेशों से भी हम लोग आयात करते हैं। अगला प्रश्न है, सत्ताईसवां, एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह है। तो ऑप्शन देख लेते हैं, तारापुर, कलपक्कम, नरौरा, कैगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा? तारापुर। सबसे पहला भी तारापुर है और एशिया का सबसे बड़ा जो परमाणु विद्युत गृह है वो भी तारापुर ही है, जो महाराष्ट्र में है। ठीक है, अट्ठाईसवां प्रश्न है, भारत में कितने परमाणु विद्युत गृह हैं? तो भारत में देख लेते हैं ऑप्शन, ऑप्शन है चार, दो, छः या सात। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सात हैं। भारत में कुल सात परमाणु विद्युत केंद्र हैं। कौन-कौन हैं? तारापुर हैं, राणा प्रताप सागर परमाणु विद्युत केंद्र है, कलपक्कम है, नरौरा है, काकापारा है, कैगा है और कुंडनकुलम। कुंडनकुलम बिल्कुल नया है, जो 2010 के आसपास इसका जो है नींव रखा गया और अभी बन के तैयार हो गया है शायद, है ना। तो सात हो गया, पहले छः था, अभी पूरा जो बन के तैयार हो गया कुंडनकुलम वाला, तो सात हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के किस राज्य में सौर ऊर्जा के विकास की सर्वाधिक संभावनाएं हैं, है ना। नवीकरणीय संसाधन में सौर ऊर्जा हम लोग खोज रहे हैं, तो इसका सर्वाधिक संभावना कहाँ है, है ना। तो देख लेते हैं ऑप्शन ए में असम और बी में अरुणाचल प्रदेश, सी में राजस्थान और डी में मेघालय। तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी मेघालय, सॉरी राजस्थान। तो राजस्थान और गुजरात में है, तो चूंकि गुजरात ऑप्शन नहीं है इसीलिए राजस्थान में सौर ऊर्जा, क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा बारिश वगैरह नहीं होता है तो वहाँ पे धूप की संभावना बहुत ज़्यादा है, इसीलिए राजस्थान में सौर ऊर्जा की ज़्यादा संभावनाएं हैं। अगला प्रश्न और अंतिम प्रश्न है, ज्वारीय एवं तरंग ऊर्जा उत्पादन हेतु भारत के अधिक अनुकूल परिस्थितियां कहाँ पाई जाती है? देखिए, बिजली उत्पादन करने का एक ये भी है ज्वारीय तरंग ऊर्जा, जैसे समुद्र में जो लहर उत्पन्न होते हैं ना, ज्वार और भाटा, वहाँ से उसमें भी बहुत सारा एनर्जी होता है। उस एनर्जी को सेव करने के लिए वहाँ से एक टेक्नोलॉजी विकसित किया गया है कि इससे भी बिजली बनाया जा सकता है। तो ये जो है अनुकूल परिस्थितियाँ कहाँ पे हैं इस तरह की टेक्नोलॉजी लगाने के लिए, तो आप देख लेते हैं ऑप्शन मन्नार की खाड़ी में, बी में है खंभात की खाड़ी में, सी में है गंगा नदी में और डी है कोसी नदी में। तो इसका सही जवाब क्या होगा? बी खंभात की खाड़ी में। आशा करता हूँ आपको आज की वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और हाँ, सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दीजिए। तब तक के लिए लेते हैं विदा, मिलते हैं फिर से अगले किसी वीडियो में। Okay, good day and take care.